हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricketexpert में। दोस्तों, Pakistan Super League का आठवां एडिशन PSL 8 तेरह फरवरी से शुरू हो रहा है। इस साल पीएसएल में कुल मिला के चौंतीस टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मुकाबले खेले जाने हैं और फाइनल मुकाबला 19 मार्च को खेला जाएगा। ये चौंतीस मुकाबले कुल मिला के पांच वेन्यू पर ऑर्गेनाइज होंगे और यहाँ का पहला वेन्यू जो है पाकिस्तान का Multan Cricket Stadium है, जहाँ पर पहला मुकाबला इस साल का पीएसएल का खेला जाना है और इसके अलावा चार और मुकाबले इस साल पीएसएल में मुल्तान की पिच पर खेले जाएंगे। आज के इस वीडियो में हम Multan Cricket Stadium के पिच का प्रीव्यू करेंगे, आपको बताएंगे कि इस साल पीएसएल के इन पांच मुकाबलों में ये पिच क्या इम्पैक्ट दिखाएगी, कैसा खेल की हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं इस पिच से। वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो Facebook page को लाइक, शेयर और फॉलो जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों बात करें मुल्तान की पिच के बारे में तो ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है, यहाँ पर अच्छे स्कोर बनते हैं। हालांकि अभी ये फरवरी मार्च के महीने में होने वाला पीएसएल निश्चित तौर पर ड्यू फैक्टर यहाँ पर इम्पैक्ट डालेगा, खासकर बाद में गेंदबाजी करना थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल होगा। तो इस लिहाज पर पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम थोड़ा सा ज़्यादा स्कोर बनाने का प्रयास करेगी, क्योंकि बाद में यहाँ पर चेज करना थोड़ा सा आसान रहेगा। हालांकि यहाँ पर केवल तीन टी ट्वेंटी मुकाबले हुए हैं। डोमेस्टिक मुकाबलों की बात करें तो यहाँ पर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले नहीं हुए हैं, लेकिन टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मुकाबले पीएसएल के ही तीन खेले गए हैं और ये तीनों ही मुकाबले 2020 वाले पीएसएल के दौरान खेले गए थे। इसके अलावा पीएसएल के भी यहाँ पर कोई भी मुकाबले नहीं हुए हैं। इन तीन मुकाबलों में पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने दो मुकाबले तो चेज करने वाली टीम ने एक मुकाबले जीते हैं। इस दौरान पहले इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ उनहत्तर का देखने को मिला है और हाईएस्ट टोटल मुल्तान सुल्तान का रहा है, जिन्होंने एक सौ निन्यानवे रन बनाए पाँच विकेट के नुकसान पर। तो लोवेस्ट टोटल में पेशावर जालमी की टीम इस वेन्यू पर मात्र एक सौ तेईस रन बना के ऑल आउट भी हुई है। इन तीन मुकाबलों में अगर हम स्कोरिंग पैटर्न देखें तो 150 से कम का योग एक बार बना है, 170 से एक सौ नवासी के बीच का योग भी एक बार, तो 190 प्लस का योग भी एक बार देखने को मिला है। दोस्तों आपको क्या लगता है इस साल का पीएसएल कौन सी टीम जीतेगी? कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।